Today, do you say that you are in the pit?
क्या आज आप ये कह रहे हैं कि आप गड्ढे में हैं?
Do you say everybody has forgotten you?
क्या आप ये कह रहे हैं कि सब मुझे भूल गए हैं?
Do you say everything is finished?
क्या आप कह रहे हैं सब कुछ खत्म हो गया है?
Do you say, I have no hope?
क्या आप ये कह रहे हैं मेरे पास कोई आशा नहीं है?
I have no strength to come out of this pit.
इस गड्ढे में से बाहर निकलने के लिए मुझमें कोई बल नहीं है।
Psalm 103 and verse 4.
भजन संहिता 103 वचन 4 को हम यहाँ पर पढ़ेंगे।
Who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion.
वही तो तेरे प्राण को नष्ट होने से बचा लेता है और तेरे सिर पर करुणा और दया का मुकुट बांधता है।
Bless the Lord who redeems your life from the pit.
वो परमेश्वर धन्य है जो आपको गड्ढे में से बचा लेता है।
He takes you from the pit.
वो आपको गड्ढे में से बाहर निकालता है।
He takes you from the ashes.
वो आपको बिल्कुल राख में से ऊपर उठाता है
And He crowns you with love and compassion.
और वो तो प्रेम और करुणा का मुकुट आपको पहनाता है।
That's our God.
वो हमारा परमेश्वर है, वो हमारा यीशु है
That's our Jesus. He always wants His children to be crowned, taking them from the pit.
और वो हमेशा चाहता है कि उसके बच्चे मुकुट पहने, वो उन्हें गड्ढे से बाहर निकालता है।
If you read 1 Peter 5 4,
अगर आप पहला पतरस अध्याय 5 वचन 4 पढ़ें,
when the chief shepherd, the Lord Jesus, comes back,
जब वो मुख्य चरवाहा प्रभु यीशु वापस आएगा
the first thing he's going to do is to put a crown of glory upon your head.
तो वो सबसे पहले आपके सिर के ऊपर महिमा का मुकुट पहनाएगा।
God loves to crown us.
परमेश्वर हमें मुकुट पहनाना पसंद करता है।
Today, do you say that you are in the pit?
क्या आज आप ये कह रहे हैं कि आप गड्ढे में हैं?
Do you say everybody has forgotten you?
क्या आप ये कह रहे हैं कि सब मुझे भूल गए हैं?
Do you say everything is finished?
क्या आप कह रहे हैं सब कुछ खत्म हो गया है?
Do you say, I have no hope?
क्या आप ये कह रहे हैं मेरे पास कोई आशा नहीं है?
I have no strength to come out of this pit.
इस गड्ढे में से बाहर निकलने के लिए मुझमें कोई बल नहीं है।
The God of Joseph, who pulled him out of the pit and crowned him with great power in Pharaoh's kingdom, is here to crown you also.
Yusuf का परमेश्वर जिसने उसे गड्ढे में से बाहर निकाला और उसने फिरौन के राज्य में उसे बहुत बड़ा मुकुट दिया, वो आज आपके साथ में यहाँ पर है।
He will honor your worship this morning.
आज सुबह के समय वो आपकी आराधना का आदर करेगा।
Let not your heart be troubled.
आपका मन व्याकुल ना हो।
In Isaiah 62 and verse 3,
यशायाह 62 वचन 3 कहता है,
he says, You know why I will crown you?
और वो कहता है, जानते हो मैं क्यों मुकुट दूँगा?
Because you have given your life into my hands.
क्योंकि तुमने अपना जीवन मेरे हाथों में सौंप दिया है।
I have kept you as a crown of splendor in my hands,
मैंने तुम्हें अपने हाथ में महिमा के मुकुट के रूप में रखा है।
a royal diadem.
तुम मेरे हाथ में राजमुकुट हो।
You're a royal diadem, a crown of splendor in the hands of God.
आप तो उसके हाथ में राजमुकुट हैं। परमेश्वर के हाथों में आप महिमा का प्रताप का मुकुट हैं।
What a great honor.
ये कितना महान आदर है।
Today, Do not be worried about what the world says.
आज संसार क्या कहता है इस बात की आप चिंता ना करें।
As you have given your life to Jesus, as you are living righteously, the Lord is holding you as a crown of splendor.
जैसे अपना जीवन आपने यीशु को दिया है, जैसे आप धार्मिकता से जी रहे हैं, परमेश्वर आपको प्रताप के मुकुट के रूप में थामे हुए हैं।
Let not your heart be troubled.
आपका मन व्याकुल ना हो।
He has put a crown upon your head.
वो आपके सिर के ऊपर महिमा का मुकुट रखे हुए हैं।
Yes, He has already put it.
वो उसने पहले रख दिया है।
What is this crown?
ये मुकुट क्या है?
If you read Leviticus 21 and verse 12,
अगर आप लय व्यवस्था अध्याय 21 वचन 12 पढ़ते हैं
the Bible says it's a crown of the anointing oil.
और Bible ये कहती है कि ये तो अभिषेक के तेल का वो मुकुट है।
It's the crown of the anointing oil.
ये तो अभिषेक के तेल का मुकुट है।
If you read 1 Samuel chapter 16 and verse 13,
अगर आप पहला शमूएल अध्याय 16 वचन 13 पढ़ेंगे तो पाएँगे,
when Samuel the prophet poured the oil upon David's head to anoint him as king, the HolySpirit came upon him.
जब शमूएल ने वो अभिषेक का तेल दाऊद के सिर पर उंडेला और उसका राज्याभिषेक किया, तब से पवित्र आत्मा उसके ऊपर आने लगा।
Yes, the crown of the anointing oil.
ये तो अभिषेक के तेल का मुकुट है।
What does this crown of the anointing oil do?
अभिषेक के तेल का मुकुट क्या करता है?
In Psalm 23 and verse 5,
भजन संहिता 23 वचन 5, दाऊद कहता है,
David says, Oh, he anoints my head with oil
वो मेरे सिर पर तेल उंडेलता है, अभिषेक करता है मेरे शत्रुओं के सामने।
before my enemies. When the enemies come, <laughs> the Lord anoints my head with oil, puts a crown of the anointing oil upon my head.
और जब शत्रु आते हैं, परमेश्वर मेरे सिर पर अभिषेक के तेल का मुकुट रखता है
And he puts that crown of the anointing oil upon my head.
और वो मेरे सिर पर उस अभिषेक के तेल का मुकुट रखता है
Then he prepares a banquet for me before the eyes of my enemies.
और मेरे शत्रुओं के सामने वो मेरे लिए मेज बिछाता है।
What a great God we have.
हमारा परमेश्वर कितना महान है।
Do not be afraid.
आप भयभीत ना हो।
The anointing oil is a crown upon your head.
अभिषेक का तेल तो आपके सिर के ऊपर मुकुट है।
You are anointed to be God's children.
आप परमेश्वर की संतान होने के लिए अभिषिक्त हुए हैं
And the HolySpirit is upon you like a crown.
और पवित्र आत्मा आप पर एक मुकुट के जैसे है।
When the HolySpirit is upon you as a crown, what happens?
जब पवित्र आत्मा आप पर मुकुट के रूप में होता है तो क्या होता है?
If you look at the life of Samson
अगर आप शिमशोन के जीवन को देखें,
in Judges 15 and verse 14,
न्यायियों अध्याय 15 वचन 14 में आप पाएँगे,
when the Philistines came against him,
जब पलिश्ती लोग उसके विरुद्ध में आ गए
the Israelites had bound him
तो इस्राएलियों ने उसे बाँध दिया
and they were about to hand over Samson to the Philistines.
और वो तो शिमशोन को पलिश्तियों के हाथ सौंप रहे थे।
The Bible says, the Spirit of the Lord came upon Samson,
Bible कहती है कि उस समय परमेश्वर का आत्मा शिमशोन पर उतरा
and all his bondages were broken.
और उसके सारे बंधन टूट गए।
All the ropes just broke as flax.
सारी बड़ी-बड़ी रस्सियाँ पूरी तरह से धागे जैसे टूट गई और वो उठकर खड़ा होता है और उसने गधे के जबड़ी की हड्डी को उठाया
And he stood up, took the jawbone of an ass, and the power of God came upon him. He destroyed thousands of the enemies.
और परमेश्वर की सामर्थ्य उसके ऊपर में आई और उसने शत्रु के हजार लोगों को मार दिया।
That's the power that comes upon you when the HolySpirit comes upon you.
जब पवित्र आत्मा आपके ऊपर आता है तो यही सामर्थ्य आप पर आती है।
Today, the people are not our enemies
आज लोग हमारे शत्रु नहीं हैं,
because Jesus came and changed everything.
क्योंकि यीशु आया और उसने सब कुछ बदल दिया।
In Luke 23 and verse 34,
लूका अध्याय 23 वचन 34 कहता है,
he said, Father, forgive them, for they know not what they do.
हे पिता, इन्हें क्षमा कर, क्योंकि ये नहीं जानते हैं कि ये क्या कर रहे हैं।
Jesus destroyed the power of the enemies through the forgiveness that he brought through his sacrifice on the cross.
क्रूस पर यीशु मसीह ने अपना जो बलिदान चढ़ाया, उसके द्वारा उसने शत्रुओं के लिए क्षमा भी लाई है।
That is the jawbone God gives us.
और वही तो वो जबड़े की हड्डी है जो प्रभु हमें देता है, हमारे शत्रुओं को मारने के लिए नहीं,
Not to kill our enemies, but to forgive our enemies and kill the enmity that is in their hearts
लेकिन हमारे शत्रु को क्षमा करने और उनके दिल के अंदर जो शत्रुता है उसे खत्म करने, परमेश्वर की क्षमा की सामर्थ्य के द्वारा, यीशु मसीह के लहू के द्वारा।
through the power of God's forgiveness, through the blood of Jesus Christ. That's how we conquer today.
और इस तरह से आज हम जयवंत होते हैं।
That's the power God has given every one of you who has the anointing oil upon your head.
यही तो वो सामर्थ्य जो परमेश्वर हमें देता है, जिनके सिर पर अभिषेक के तेल का मुकुट है।
That's the power of the crown that is upon you.
और यही तो वो मुकुट की सामर्थ्य जो आप पर है।
And along with that, today, as Samson faced death,
और इसके साथ-साथ आज जैसे शिमशोन ने मृत्यु का सामना किया था,
we also face death in the world.
हम भी संसार में मृत्यु का सामना करते हैं।
This death is caused by sin.
और ये जो मृत्यु है ये तो पाप के कारण आती है।
Romans 6:23.
रोमियो अध्याय 6 वचन 23,
The wages of sin is death.
पाप की मजदूरी तो मृत्यु है,
But thank God for the grace of God.
लेकिन प्रभु के अनुग्रह के लिए धन्यवाद, यह अनंत जीवन लेकर आता है।
It brings eternal life. The grace of God is forgiveness.
परमेश्वर का अनुग्रह क्षमा करना है।
It pulls us out of death
यह हमें मृत्यु से बाहर लेकर आता है और हमें जीवन देता है, हमें जीने देता है, हमें जीने देता है।
and makes us live. Makes us live. Makes us live. Let not your heart be troubled.
आपका मन व्याकुल ना हो।
In Hebrews 9:14,
इब्रानियों अध्याय 9 वचन 14 में
the Bible talks about the dead works that comes to kill us in the world.
Bible हमें बताती है कि ऐसे मरे हुए काम हैं जो संसार में हमें मारने के लिए आते हैं।
Matthew 15, 18 and 19 gives that big list.
मत्ती अध्याय 15 वचन 18 और 19 में इन कामों की बड़ी सूची है।
Wrong thoughts, anger, and lustful thoughts, And words that come out of us, the dead works which kill us, which kill us.
यह है गलत विचार, क्रोध, अभिलाषा के चार, और शब्द जो हमसे बाहर आते हैं, केवल मरे हुए काम होते हैं जो हमें मारते हैं, जो हमें मार देते हैं।
But thank God, as God has given us the crown of the anointing oil,
लेकिन प्रभु का धन्यवाद, क्योंकि परमेश्वर ने हमें अभिषेक के तेल का मुकुट दिया है।
the anointing oil sets us free.
अभिषेक का तेल हमें स्वतंत्र करता है।
The Bible says in 2 Corinthians 3:17,
Bible दूसरा कुरिन्थियों अध्याय तीन वचन सत्रह में कहती है,
where the Spirit of the Lord is, there is liberty.
जहाँ परमेश्वर का आत्मा है वहाँ पर स्वतंत्रता है।
The Lord is that Spirit.
परमेश्वर वो आत्मा है,
He is upon your head as a crown of anointing oil.
वो तो अभिषेक के तेल के रूप में आपके सिर पर है
And He sets us free.
और वो हमें स्वतंत्र करता है, वो हमें स्वतंत्र करता है
He sets us free. And we are free from the death, dead works.
और हम मरे हुए उस मृत्यु के कामों से आजाद होते हैं।
Yes, we are free from the death caused by the dead works.
मरे हुए कामों के द्वारा जो मृत्यु आती है उससे हम स्वतंत्र हो चुके हैं
And we are able to live.
और हम जीवित रह सकते हैं।
In 1985,
उन्नीस सौ पचासी में
my father's kidneys failed.
मेरे पिताजी की किडनी फेल हो गई थी।
Three days a week he was on dialysis.
हफ्ते में तीन दिन उन्हें डायलिसिस करना पड़ता था।
Doctor said there is no hope for you.
Doctor ने कहा कि आपके लिए कोई भी आशा अभी बाकी नहीं है।
Those days we did not have transplant in India.
उन दिनों में भारत में कोई किडनी ट्रांसप्लांटेशन नहीं होता था।
They said, even the shunt that has been put, it may get infected and you may die.
उन्होंने कहा, और यहाँ तक कि जो शंट लगाया गया है उस पर भी इन्फेक्शन हो सकता है और आप मर सकते हैं।
Our hearts were broken.
हमारा दिल टूट गया।
It was at that time my father had announced that God had asked him to build a university.
और उस समय मेरे पिताजी ने घोषित किया था कि परमेश्वर ने कहा है कि वो एक यूनिवर्सिटी बनाएँ,
There was no way to do that.
और ऐसा करने के लिए कोई मार्ग नहीं था।
The laws of the government did not permit that.
सरकार के जो नियम थे इस बात के लिए अनुमति नहीं देते थे।
We didn't have the money.
हमारे पास पैसा भी नहीं था,
But we had plenty of criticism only.
लेकिन बस हमारे ऊपर दोष लगाने वाले बहुत थे और वही हमारे पास का एकमात्र धन था।
That was our only wealth. My father's heart was broken,
मेरे पिताजी का दिल टूट गया
and the sickness came upon him.
और उस समय बीमारी भी उन पर आ गई।
When this came, all the more the critics laughed at him.
और जब ये आई तो दोष लगाने वाले इनका और भी मजाक उड़ाने लग गए।
It was not many, many people,
और केवल बहुत बहुत लोग नहीं थे, केवल दो या तीन लोग थे।
only two or three people. Sometimes when two or three people laugh at us, we think the whole world is laughing at us.
कई बार जब दो या तीन लोग हम पर हँसते हैं तो हमें लगता है पूरा संसार हम पर हंस रहा है,
That, that binds us.
जो हमें बाँध देता है और हम आगे नहीं जा पाते हैं।
And we are not able to go forward. But thank God, God anoints our head with oil and prepares a table in front of our enemies.
लेकिन प्रभु का धन्यवाद, प्रभु हमारे सिर पर तेल का अभिषेक करता है और हमारे शत्रु के सामने हमारे लिए मेज बिछाता है।
How does He do it?
वो इसे कैसे करता है?
Six months we were in darkness.
और छह महीने तक हम अंधकार में थे
With that, my father would go out and preach.
और इसमें भी मेरे पिताजी बाहर जाकर प्रचार करते थे
When he would preach, he would be like a lion.
और जब वो प्रचार करते तो सिंह के जैसे होते।
When he would say Amen, he will just fall weak.
और जैसे वो आमीन कहते तो बहुत ही कमजोरी महसूस करते
And he would go to the dialysis room.
और फिर वो डायलिसिस के कमरे में चले जाते थे
The grace would come to minister.
और सेवा करने के लिए वो अनुग्रह आता था,
But the rest of the time we would be in darkness.
लेकिन बाकी पूरे समय हम तो बस अंधकार में रहते थे और हम पुकारते, प्रभु क्यों ये ऐसा क्यों है प्रभु,
Crying, Why, Lord? Why, Lord? Why have you allowed the evil people to mock?
क्यों तूने इन बुरे लोगों को हमारा मजाक उड़ाने दिया है?
And we said, Why should this happen to us?
और हमने कहा, ये हमारे साथ में क्यों हो?
Are we not doing God's work faithfully?
क्या हम ईमानदारी से प्रभु की सेवा नहीं कर रहे हैं?
We try to justify ourselves.
हमने खुद को धर्मी ठहराने की कोशिश की।
Many times that is also dead works.
कई बार ये भी मरे हुए काम होते हैं
Thinking we are great people serving the Lord 100%.
और हम सोचते हैं कि हम महान लोग हैं, सौ प्रतिशत प्रभु की सेवा कर रहे हैं।
Six months later,
और फिर छह महीने के बाद
on my dad's birthday,
मेरे पिताजी के जन्मदिन पर जब वो बहुत कमजोर थे,
when he was lying weak, the HolySpirit rose up within him.
पवित्र आत्मा उनके अंदर उभर कर आया और प्रभु ने भविष्यवाणी के द्वारा बातें की।
And the Lord spoke through prophecy. And he said, My children, there have been millions of people who love you.
उसने कहा, मेरी संतानों, बहुत से लाखों लोग हैं जो तुमसे प्यार करते हैं।
Yes, even now they pray for you.
अभी इस समय वो तुम्हारे लिए प्रार्थना कर रहे हैं,
But you have forgotten their love.
लेकिन तुम उनके प्रेम को भूल गए हो।
You have looked only at these two or three ungrateful people.
तुमने केवल ये दो तीन आभार न मानने वाले लोगों को देखा है
And you have allowed their words, their anger to come into you,
और तुमने उनके शब्दों और उनके क्रोध को अपने भीतर आने दिया,
their jealousy to come into you.
उनकी जलन को अपने भीतर आने दिया।
Dead works.
ये मरे हुए काम हैं और इसी के कारण
And because of that, that evil has disturbed the presence of the HolySpirit in you.
उस बुराई ने तुम्हारे अंदर पवित्र आत्मा की जो उपस्थिति है उसे व्याकुल किया है
And that has put sickness in your body.
और उसके कारण तुम शरीर में बीमार हुए हो।
You have disturbed the presence of the HolySpirit in you.
तुमने अपने अंदर पवित्र आत्मा की उपस्थिति को यहां पर डिस्टर्ब किया है।
That morning, the HolySpirit said,
उस दिन पवित्र आत्मा ने कहा, आज
Today, turn your eyes from the people to me, the one who loves you.
अपनी आंखें लोगों पर से हटाकर मुझ पर लगाओ, मैं तुमसे प्रेम करता हूं।
Look at me.
मेरी ओर देखो, मैं तुमसे प्यार करता हूं।
I love you. It is I who has justified you to be my children and my servants.
मैंने तुम्हें धर्मी ठहराया कि तुम मेरी संतान और मेरे सेवक हो जाओ।
Look at me.
तुम मेरी ओर देखो।
That morning we asked God to forgive us.
उस समय परमेश्वर से हमने क्षमा मांग ली।
We said, Lord, we will not look at any man who speak good or bad.
हमने कहा, प्रभु, हम किसी मनुष्य को नहीं देखेंगे जो चाहे अच्छा बोले या बुरा बोले।
You are the one who crowns us.
तू ही है जो हमें मुकुट पहनाता है मेरे प्रभु।
And God was gracious.
और प्रभु अनुग्रहकारी है।
God gave my father a new kidney.
और परमेश्वर ने मेरे पिताजी को नई किडनी दी
And miraculously, That month itself, he was totally well.
और बड़े चमत्कारी रीति से उसी महीने वो पूरी तरह से चंगे हो गए।
And he lived with that kidney for 28 years, which worked 100% well.
और अगले 28 साल तक वो उस किडनी के साथ जीते रहे जो 100% काम कर रही थी।
Today, Karunya University stands with thousands of young people blessed.
आज कारुण्य यूनिवर्सिटी खड़ी है, जहाँ पर हजारों जवान लोग आशीष पाते हैं।
Yes, my friend, God has put a crown of the anointing oil upon you,
हाँ मेरे दोस्तों, परमेश्वर ने आपके ऊपर अभिषेक के तेल का मुकुट रखा है।
never allowing any pride or dead works to come into you,
आप अपने अंदर कभी घमंड और मरे हुए कामों को ना आने दें।
never allowing you to look at your enemies and be disheartened.
आप अपने शत्रुओं को देखकर हिम्मत न हारें।
He says, I love you.
प्रभु ने कहा, मैं तुमसे प्यार करता हूं, मैं तुम में रहूंगा, मैं तुम्हें जीवित रखूंगा।
I will live in you. I will make you live. Christ in you, the hope of glory.
मसीह जो तुम में है वो महिमा की आशा है।
Today we have that crown of the anointing oil upon you, which will set you free
आज हमारे पास में वो अभिषेक के तेल का मुकुट है जो आपको आजाद करेगा
and transform you into the image of Jesus.
और आपको यीशु के स्वरूप में बदल देगा,
With a heart of love and forgiveness for all.
बड़े प्रेम के दिल और सभी लोगों के लिए क्षमा करने वाले दिल के साथ।
And God will make us live.
और परमेश्वर हमें जीवित रखेगा, वो आपको जीवित रखेगा।
He will make you live. Let not your heart be troubled.
आपका मन व्याकुल ना हो।
Honor the HolySpirit who is upon you.
पवित्र आत्मा जो आप पर है उसका आदर कीजिए, वो आपको जीवन देगा।
He will give you life. Shall we close our eyes and look up to God and tell Him, Thank you, Lord.
आइए अपनी आंखें बंद करें और परमेश्वर की ओर देखें कि उससे कहें, धन्यवाद प्रभु, धन्यवाद प्रभु।
Thank you, Lord. You have lifted me from the pit of sin
प्रभु, तूने मुझे पाप के इस गड्ढे से बाहर उठाया है
and you have crowned me with love and compassion.
और तूने मुझ पर प्रेम, दया और करुणा का मुकुट रखा हुआ है।
I love you, Jesus.
मैं तुझसे प्यार करता हूं यीशु, मैं तुझसे प्यार करता हूं यीशु।
I love you, Jesus. Loving Heavenly Father,
प्रेमी स्वर्गीय पिता,
how much you love us, Lord.
तू हमसे कितना प्रेम करता है।
We kiss your feet and we thank you for washing us with your blood and purchasing us as a church.
हम तेरे पैरों को चूमते हैं। हम तुझे धन्यवाद देते हैं कि तूने हमें अपने लहू से धो दिया और कलीसिया के रूप में हमें खरीद लिया है।
Thank you for purchasing us as a church.
हमें अपनी कलीसिया के रूप में खरीद लिया, इसलिए धन्यवाद।
We are grateful.
हम आभारी हैं, हम आभारी हैं।
We are grateful. Now let everybody realize the crown that you have put upon everybody's head, Lord.
हर एक के सिर पर तूने जो मुकुट रखा है, हर एक व्यक्ति इसे जानने पाए
Let them enjoy every one of those blessings.
और उन सारी आशीषों का ये आनंद उठाएं।
We honor you, Lord.
हम तुझे आदर देते हैं प्रभु।
Continue to be our Lord, our Savior, our provider, our long life.
निरंतर हमारा प्रभु बने रहना, हमारा उद्धारक, हमारा प्रयोजन करने वाला और हमारी दीर्घायु बने रहना प्रभु।
In Jesus' name we pray.
यीशु के नाम में प्रार्थना करते हैं, आमीन।
Amen.